हालो बच्चों मैं सभीका सवगत करता हूँ फिजिज गान मकेशनेक चैनल पर सभी जे लिए बहुत बड़ी खुशकपरी है ताकि आप लोगों को बहुत बड़ा फायदा होने वाला है कैसे सर तो यार बच्चे मुझे अकसर मोड़ रहे कि सर मुझे दो मार के कोशिंस की त मुझे चिप मॉड़र सिक्टर के साथ डिसकॉस्चन करके लाश्ट यह में बहुत सारे कॉशन्स मैंने करवाए थे यह कॉशन्स कहां मिलेंगे सर कहीं नहीं जाना बच्चों पी जी यम यन बात सुन नहीं आरी बच्चों इस एप पर जाने के बात स्टेडी मैट्रियल हो इस पीडियोप को ओपन करोगे बच्चो आग लोगों को यहां पर जितने भी सवाल है बच्चो वो सवाल मिल जाएंगे तो दो मार्क के सवाल करने से फाइदा क्या है सर बच्चों मैंने आपको समझाता सेक्शन बी में 16 मार्क के कॉश्चन होते हैं 2-2 मार्के सेक्शन ब अटरी में 2 मार्क नियूमिरिकल 2 मार्क तो आईसे मिक्स अप करके बारा मार्क राइट 28 मारक क्ये होगे इसका फाइदागे मर्क करने से आपको सेक्शन ए और सेक्शन सी में भी फाइदा होगा definitions भी लिखोगे बच्चों तो भी आपको बहुत बाड़ा फाइदा होता होता है define the following terms, coefficients of observations, coefficients of reflections कुछ भी हो सकते, definitions हो सकती है आपको YUMC quiz में very short answer इसमें भी फाइदा होता है तो इस तरह कैसे आप लोगों को तयारी दो-दो मार्की करना है लेकिन उसके लिए PGML आपको डाउनलोड करके आप लोगों से free है इसमें कोई पैसा नहीं है, कुछ नहीं है आप में के मोड़ा बच्चों देखो, दिमें, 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 करो इससे confidence बढ़ता है, दो मार्की question होए तो आदमी के कहिना कही पाउर बढ़ती नहीं हो, मुझे इतने questions आरे भाई तो आदमी क्या करने लगा और आगे बढ़ेगा मतलब तीन मार्के भी derivations मैं आपको देने वाला हूँ लेकिन इसमें comment करना बहुत जुरूरी है कि हाँ sir, तीन मार्के भी हम लोगों को सवाल चाहिए ये देखों यहाँ पर, rotation dynamics दो मार्के question दिख रहे, question होते obtain the relation between linear velocity, angular velocity ठीक ना, इतने simple सवाल होने वाले है ज्यादा hard सवाल नहीं, देखों यहाँ पर define the radius of direction and physical significance ये कप-कप 2008, 2019, 2018 में 2 मार के लिए सवाल है था definition, मैंने कुछ-कुछ तो questions का solution भी दिया है derive the experiment for kinetic energy of rotating body 1 by 2, I omega square, लिखा होगा आप लोगोंने तो इस तरीके से 100% यह जो सवाल है यह सवाल की तहरी करो, देखो distinguish between the centrifugal and centrifugal force यह सवाल आप लोग अच्छी तरी से करो, इसका फ़एदा बहुत होने वाला है शाहिद इसके उपर नीमिरीगल भी आ सकता है तीन मार के लिए भी आ सकता है, यह डटना बच्चों तो यह जो आपके लिए बहुत बड़ान होने वाला है इस वीडियो को इतना शेयर करो, इतना शेयर करो कि हर बच्चा महराष्टा का फिजिक्स के अंदर जो डर है उस डर को भगा सके, इसी मिए इस वीडियो को अपने भाई बहन काका करना लड़का बोस्त जो भी होगा उनको अपके कॉलेज की ग्रूप में अगर आप शेयर करोगे तो शूर शॉड़ बच्चो आपको तीन मारके, चार मारके भी सवाल मिलेंगे ठीक है, तो उमिद करता हूँ, जादा से जादा बच्चो को आपको शेयर करना है नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मद बूलिए और लाइक और शेयर करना चलो बात जहीं जय भारत